हर एक समय, हर एक मिनट वो टॉपिक आपके दिमाग में घूमना चाहिए जो आपने पढ़ाई की है। टाइम मैनेजमेंट जैसी चीज कुछ है ही नहीं। यूपीएससी की तैयारी में माइंड मैनेजमेंट होता है। तैयारी आपको ये लगता है कि किताब लेके शुभ मुहूर्त निकालूंगा और पढ़ना शुरू करूंगा, तो आप विश्वास करो ये काम चोरी है। मैं सबसे सिंसियर लड़का माना जाता था और लोगों का कहना था कि यार जो अजय कर सकता है ना वो कोई नहीं कर सकता। अब मैं वहां से दिल्ली आता हूं अपने घर वालों के सपने लेकर के, एक बड़ी सी कोचिंग ज्वाइन करता हूं और मुझे लगता है मैं फोड़ के रख दूंगा। जब सिलेक्शन कई साल नहीं हुआ और गांव वालों को धीरे धीरे पता चलने लगा कि यार अजय के वस की नहीं हुई। आप एक बात बताओ, एक गांव का बच्चा अगर जो सबसे सिंसियर बच्चा था उसके बस की नहीं हुई तो गांव के लोग डरेंगे कि नहीं डरेंगे? चाहते हो तो एक आईआईटी टॉपर से एग्जाम्पल लो जो उस आई उस IAS के एग्जाम के लिए अपने 50 लाख की नौकरी छोड़ के आता है। वो अंडर कॉन्फिडेंट नहीं होता। उसके दोस्त बार बार कहते हैं ए भाई सोच समझ के जा। वो आईआईटी टॉपर क्या कहता है, मैं जानता हूं कि मैं कर लूंगा। लेकिन जो IAS के साथ में एसएससी की भी तैयारी कर रहे हैं, बैंकिंग की भी तैयारी कर रहे हैं, चपरासी का भी फॉर्म भरते रहे, आपको क्या लगता है ऐसे इंसान को विश्वास है कि वो IAS नहीं बन सकता? आपके घर में कोई IAS ऑफिसर नहीं है, गलती होगी कि नहीं होगी? और ऐसा बच्चा पहले अटेम्प्ट में जाता है, गलती करता है, एक साल गया, अगली साल जब जाता है ना तो पहली वाली गलती जो किया हुआ उसको वो ठीक कर लेता है, लेकिन दूसरे साल उससे कोई देखने वाला फिर नहीं होता तो उससे दूसरी गलती हो जाती है। मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर आपकी ज़िंदगी में एक गुरु हो जो कम से कम IAS का इंटरव्यू फेस किया हो या तैयारी भी किया हो और वो जानता हो कि गलती कहां होती है, अगर आपको उसने गलती नहीं करने दी, आप फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलेक्ट होगे। देखिए, अगर आप वो वाली कोचिंग बोल रहे हो जो सारे लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें इस सिलेबस ख़त्म करके एक बच्चे को मरने के लिए छोड़ दिया रोड पे, मैं कह रहा हूँ ऐसी कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं थी, वो तो यूट्यूब पर सारे वीडियो पड़े हुए हैं। डीएम बनने के लिए आप डीएम बनना चाहते हो, आप जरा सोचो, एक दिन वो डीएम अपने क्लर्क को बुलाए, एक प्राइमरी के टीचर को बुलाए और उनसे पूछे, एक बात बताओ मैं जिला कैसे चलाऊं? आपको ऐसा डीएम अच्छा लगेगा क्या? आप खुद सोचो। ऐसे बच्चे को जो एग्जाम आपने डिसाइड किया है IAS का, अगर आप किसी भी रिश्तेदार, किसी भी दोस्त के कहने से इस लक्ष्य को छोड़ के दूसरा पकड़ लेते हो, आप डीएम बनने लायक हो ही नहीं। आप एक लड़की की शादी में खर्चा करना चाहते हो, उसका एक बटा दस, सिर्फ एक बटा दस, वन बाई टेन उस लड़की के करियर पे लगा दो आप, उस लड़की की इच्छा पर लगा दो। अगर वो IAS बनना चाहती है, वन बाई टेन जितना आप उसकी शादी में लगाना चाहते हो, उसका वन बाई टेन अगर उसकी तैयारी में लगा दिया, तो वो लड़की अगर शादी करेगी तो आपको उसके ससुराल वालों के सामने सर झुकाना मजबूरी नहीं होगी, आपको उसके दहेज का पैसा इकट्ठा नहीं करना पड़ेगा। गलती नहीं हुई, तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलेक्ट होगे। बीज होता है, जैसे अमरूद का बीज, उसको ना आप मिट्टी में डाल दो, उसको तब भी ये पता होता है कि वो बड़ा होके अमरूद ही बनेगा।
मैं हूँ Shivam Divakar और आपसे भली बाती दोस्ती हो चुकी है। दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे खास मेहमान हैं फिर से अजय मिश्रा सर। इनका Mukherjee nagar में IAS दरबार के नाम से कोचिंग है। सर, आपका एक बार बहुत बहुत स्वागत है फिर से।
Thank you so much, thank you so much Shivam Babu, thank you so much.
Sir, पिछली वीडियो में जो लॉन्ग वीडियो हमने बनाया था वो लगभग एक लाख पे पहुंच जाएगा आज या कल में ही। आपको बहुत ज़्यादा पूरे देश भर से प्यार मिला। बहुत सारे स्टूडेंट का ये सवाल था कि जिनके घर में कोई भी आज तक ना तो IAS है ना ना आईपीएस है, और वो स्टूडेंट IAS आईपीएस बनना चाहते हैं, तो उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए?
उनका सबसे पहला कदम होना चाहिए, उनको पहले तो अपने ऊपर विश्वास करना पड़ेगा। देखिए, ज़्यादातर लोग क्या होता है ना कि अगर हमारे घर में कोई IAS आईपीएस ऑफिसर नहीं है तो हम डरने लगते हैं, घबराने लगते हैं। हर बार हमें लगता है कि यार अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या हुआ। ऐसे बच्चों को मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि उनको जो पौधा होता है ना, पेड़, उसके बीज से एग्जाम्पल लेना चाहिए। जैसे एक पौधे का बीज होता है, जैसे अमरूद का बीज, उसको ना आप मिट्टी में डाल दो, उसको तब भी ये पता होता है कि वो बड़ा होके अमरूद ही बनेगा। वो एक्चुअली वो जानता है कि वो अमरूद है। अगर आप आम का पेड़ ले लो, आम का एक बीज ले लो, उसको आप डाल दो आ, मिट्टी में, तो आम का जो बीज होता है ना, उसको पता होता है वो आम है। लेकिन हम ह्यूमंस, हमको पता ही नहीं होता हम क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम उस बच्चे को ये चीज़ कर देनी है कि मुझे IAS बनना है। जो वो बिलीव करेगा उसका दिमाग वही उसको बना देगा। ये पहली चीज़ मैं कह रहा हूं। दूसरा चीज़ क्या करना है उसको, ऐसा कोई भी इंसान जो उससे बुरी परिस्थिति में रह के IAS बना हो, उसका एग्जाम्पल अपने सामने हमेशा रखना चाहिए। जैसे मैं अगर एग्जाम्पल दूं गोविंद जायसवाल का, एक रिक्शे वाले का बेटा, अगर आप उसके एग्जाम्पल को देखोगे तो छठवीं क्लास में उसने एक प्रण लिया कि मैं IAS बनना चाहता हूं। छठवीं क्लास के बाद उसने कुछ सोचा ही नहीं। उसकी परिस्थितियां विपरीत हुई, सारे रिश्तेदार उसके सामने आए, उन्होंने कहा कि नहीं तू नहीं कर सकता, लौट आ। वो दिल्ली आता है, तैयारी करता है, आंतें चिपक जाती हैं पढ़ते पढ़ते, लेकिन उसको एक भरोसा होता है, अंदर से उसको आवाज आती है कि वो एक दिन IAS जरूर बनेगा, और वो बना, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो आपको एक उदाहरण हमेशा अपने सामने रखना है। और तीसरी चीज अगर मैं कहूं कि क्या चीज करना है, वो है एक गाइड, एक कोच, एक ट्रेनर, एक बंदा जो उस रास्ते पर चल चुका है ना, वो अगर आपके साथ रहेगा तो आप गलती नहीं करोगे। मैं नहीं कह रहा कोचिंग जाओ आप, आप किसी ऐसे इंसान को पकड़ो जो कम से कम एक बार इंटरव्यू दिया हो। वो इंसान अगर आपके साथ रहेगा ना, आप गलती नहीं करोगे। और एक लास्ट पॉइंट ऐसे लोगों के लिए मैं बोलूंगा, लास्ट पॉइंट, कि ऐसे इंसान को फेल्ड लोगों पर फोकस नहीं करना चाहिए। इस सोसाइटी के सारे लोग इनके पास आएंगे और एक ही बात बोलेंगे कि ए भाई देख ले, वो चंगू का बेटा गया था वो सेलेक्ट नहीं हुआ, वो मंगू का बेटा गया था वो सेलेक्ट नहीं हुआ, उसकी बेटी गई थी पांच साल बर्बाद करके आई। मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं, वो फेल हुए क्योंकि वो गलत रास्ते पर थे। सही रास्ता जिसके पास होगा वो पहुंचेगा। आपको सिर्फ एक चीज के लिए चिंता होनी चाहिए कि सही रास्ता आपको कैसे मिलेगा। अगर आपको टॉपर बनना है फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो आपको सिर्फ टॉपर के बारे में सोचना है, टॉपर की स्ट्रेटजी पर फोकस करना है, टॉपर की स्टाइल से जीना है, बस।
सर मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो IAS बनना तो चाहते हैं, सपना तो देखते हैं, लेकिन उनके पास में संसाधन होते ही नहीं है, बहुत कमी होती है। उनके लिए आपका क्या सुझाव रहेगा? अगर वो IAS बनने का उन्होंने सपना देखा है तो वो कैसे पूरा कर सकते हैं, आपका उनके लिए क्या सुझाव रहेगा?
देखिए, मैं एक बात आपको बता दूं, IAS का गरीबी और अमीरी से कोई संबंध है ही नहीं। मैं ऐसे सैकड़ों अमीर लोगों का एग्जाम्पल दे दूंगा जिनको सारे संसाधन मिले, कोचिंग मिली, Mukherjee nagar में रह रहे हैं, सात साल आठ साल यहां पर बिताया, लेकिन वो सेलेक्ट नहीं हुए। और ऐसे मेरे पास सैकड़ों एग्जाम्पल हैं। रिक्शे वाले का बेटा गोविंद जायसवाल, निरीश राजपूत एक टेलर का बेटा जो कि न्यूज़पेपर बेच बेच के खर्च चलाता था। ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल्स हैं जिनके घर में पैसे नहीं थे, वो IAS बने। गरीबी आपको नहीं रोक सकती, बस बशर्ते एक ही शब्द है कि वो गरीबी आपके दिमाग के अंदर नहीं घुसनी चाहिए। अगर जिस दिन आपको यह लगने लगा कि आप IAS सिर्फ गरीबी की वजह से नहीं बन पाओगे ना, उस दिन आप नहीं बन पाओगे। गोविंद जायसवाल गरीब था, लेकिन गरीबी उसके दिमाग में नहीं घुसी। उसको IAS बनना था। आप विश्वास करो, सारे संसाधन आपके पास आने लगेंगे और आप बनोगे IAS. लेकिन एक ही चीज आपको दिमाग में बताता हूं, आपको एक एग्जाम्पल और आपको देना चाहूंगा, शायद आपको समझ में आ जाए कि अगर कोई बच्चा यह कहता है कि वो उसके गरीबी इसलिए IAS नहीं बन पा रहा है, तो उसको मैं एक उदाहरण देना चाहता हूं कि आपके घर में अगर किसी की तबीयत खराब हो जाए, अचानक बहुत सीरियसली बीमार हो जाए और उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़े, क्या उस समय आप डॉक्टर से यह कहते हो कि डॉक्टर साहब मेरे पास पैसे नहीं, इसको मरने दो, या आप व्यवस्था करते हो पैसे की? उस दिन आप देखना आपके पास संसाधन आएगा, आपको कुछ भी करना पड़ेगा, आप पैसा जुहाओगे और उसकी जान बचाओगे। जिस दिन आपका लक्ष्य है आपकी जान के बराबर कीमती हो गया, उस दिन गरीबी आपको नहीं रोक पाएगी, उस दिन संसाधन आपको मिलेंगे और उस दिन आप IAS की तैयारी में गरीबी को कभी दोष नहीं दोगे।
क्या सुझाव रहेगा जो फर्स्ट अटेम्प्ट में यूपीएससी क्वालिफाई करना चाहते हैं?
मैं उनसे सिर्फ ये कहूँगा कि सबसे पहले आप लोगों से राय लेना बंद कर दो, बहरे हो जाओ। लोगों से राय लेने का मतलब है कि आप अगर किसी से जा करके ये पूछो कि मैं IAS की तैयारी करना चाहता हूं, मैं करूं कि ना करूं, सबसे पहले बंद कर दो। किसी भी रिश्तेदार और दोस्त से ये वेरिफिकेशन मत कराओ कि यार मैं IAS बनना चाहता हूं, मैं क्या करूं। सबसे पहला काम बहरा हो जाओ। दूसरा, आप मेहनत करने के लिए तैयार हो जाओ। आप ये पूछना बंद कर दो कि मैं कितनी मेहनत करूं, पांच घंटे पढ़ूं कि छह घंटे पढ़ूं। जितनी कैपेबिलिटी हो आपके पास सारा लगा दो। कोई बच्चा आठ घंटा पढ़ सकता है, कोई बच्चा छह घंटा पढ़ सकता है, कोई बच्चा दस घंटा पढ़ सकता है। जितनी ताकत हो झोंक दो। और तीसरा, मैंने अभी बताया था, आपको किसी ऐसे इंसान के अंडर में रहना है, गाइडेंस में रहना है जो आपकी निगरानी करे ताकि आप गलती ना करो। मैं कह रहा हूं, जितने भी लोग फेल होते हैं, जितने भी लोग पांच अटेम्प्ट लगाते हैं, उनसे कोई ना कोई गलती होती है। अगर आपसे गलती नहीं हुई तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलेक्ट होगे। कैपेबिलिटी बढ़ाओ, क्षमता निर्माण करो, आंसर राइटिंग कैपेबिलिटी को बढ़ाओ, आपके मार्क्स आएंगे। प्रीलिमिनरी की ट्रेनिंग लो, उसकी कैपेबिलिटी बढ़ाओ, आप प्रीलिमिनरी में क्वालिफाई करोगे। इंटरव्यू में अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ाओ, इंटरव्यू में आप सब अच्छा अच्छा स्कोर करोगे। और उसके लिए आपको ट्रेनिंग चाहिए और गाइडेंस चाहिए।
बहुत सारे स्टूडेंट के सर सोशल मीडिया पे ऐसे कमेंट आते हैं अक्सर लड़कियों की कि हम यूपीएससी की तैयारी तो करना चाहते हैं, हम लड़की हैं, लेकिन हमारे घर वालों ने शादी के लिए तो पूरा इंतज़ाम करके रख दिया है, लेकिन जब बात आती है कि हम यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं या फिर मुझे IAS बनना है, तो वहाँ पे वो इंतज़ाम नहीं कर पाते IAS की तैयारी वाला कराने का, लेकिन शादी वाला पूरा कर देते हैं। आप उनको क्या कहना चाहेंगे? ऐसे अक्सर सोशल मीडिया पे कमेंट आते रहते हैं लड़कियों के।
मैं अगर ये कहूँ ऐसे परिवार वालों के लिए, तो मैं उनको एक बहुत राय देना चाहूँगा ऐसे पेरेंट्स को कि जितना पैसा आप एक लड़की की शादी में खर्चा करना चाहते हो, उसका एक बटा दस, सिर्फ एक बटा दस, वन बाई टेन उस लड़की के करियर पे लगा दो आप, उस लड़की की इच्छा पर लगा दो। अगर वो IAS बनना चाहती है, वन बाई टेन जितना आप उसकी शादी में लगाना चाहते हो, उसका वन बाई टेन अगर उसकी तैयारी में लगा दिया, तो वो लड़की अगर शादी करेगी तो आपको उसके ससुराल वालों के सामने सर झुकाना मजबूरी नहीं होगी।
आपको उसके दहेज का पैसा इकट्ठा नहीं करना पड़ेगा। तो मैं उन पेरेंट्स को बोलता हूं, लड़का लड़की में अंतर करना बंद करो, सोसाइटी की सुनना बंद करो। ये आपकी बेटी है और आपकी बेटी के लिए आप क्या चाहते हो कि ससुराल में जाए तो वो स्वाभिमान से जाए या वो सर झुका के जाए? विश्वास करिए, एक बाप अपनी बेटी को जब ससुराल उसके भेजता है ना, तो ससुराल वालों को सर झुकाना चाहिए। एक इंसान को ना अगर अभी अपनी गाड़ी उधार देनी पड़े ना अपने दोस्तों को, तो वो बड़ा मुश्किल से देता है। एक बाप अपनी बेटी को उसके ससुराल वालों को दे देता है, उनके तो पैर चूमने चाहिए यार, लेकिन उस लड़की की इज्जत नहीं होती ससुराल में। मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं, अगर आप अपना स्वाभिमान चाहते हो, अगर आप अपने लड़की का स्वाभिमान चाहते हो, तो उसके करियर पर फोकस करो। उसकी शादी निश्चित तौर से होगी, अच्छी होगी, बेटर होगी। बस एक बार लड़की को मौका दो आप।
सर मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, जब बहुत सारे स्टूडेंट जब यूपीएससी की तैयारी शुरू करते हैं, एक दो बार सफलता नहीं मिलती है तो रिश्तेदार, यार दोस्त, रिलेटिव सब उनको डिमोटिवेट करने लगते हैं। अगर ऐसी स्टूडेंट को डिमोटिवेट करते हैं जब लोग उनको, तब स्टूडेंट को क्या करना चाहिए?
देखिए, पहली बात तो मैंने आपको भी एक लाइन बताई थी, बहरे हो जाओ। अच्छा एक बात बताओ, लेट्स कंसीडर कि एक, एक आपने एग्जाम दिया, ठीक है ना, उस एग्जाम में एक गलती हो गई, तो आप अगली बार उस गलती को सही करोगे ना। लेकिन रिश्तेदार क्या चाहते हैं? रिश्तेदार चाहते हैं कि आप इस तैयारी को छोड़ के कोई और करो, छोटा मोटा कर लो, एसएससी कर लो, बैंकिंग कर लो। अगर आप एसएससी करना शुरू किए और एसएससी में कोई गलती हो गई तो वो उधर भी गया एक साल। मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं, रिश्तेदार अगर आपका IAS ऑफिसर है तो सुन लेना, अगर वो रिश्तेदार बैंक मैनेजर है जिसकी हिम्मत नहीं हुई कभी IAS की तैयारी करने के लिए, आप बताओ उसका कहना सुनना चाहिए? एक बच्चा, एक, एक, एक रिश्तेदार आपका जो क्लर्क है, एक रिश्तेदार है जो चपरासी है, एक रिश्तेदार है जो प्राइमरी का टीचर है, जिसकी औकात नहीं हुई कि वो IAS की तैयारी करे, ऐसे इंसान की राय आप मांगोगे? हाँ, डीएम बनने के लिए आप डीएम बनना चाहते हो, आप जरा सोचो, एक दिन वो डीएम अपने क्लर्क को बुलाए, एक प्राइमरी के टीचर को बुलाए और उनसे पूछे, एक बात बताओ मैं जिला कैसे चलाऊं? आपको ऐसा डीएम अच्छा लगेगा क्या? आप खुद सोचो। ऐसे बच्चे को जो एग्जाम आपने डिसाइड किया है IAS का, अगर आप किसी भी रिश्तेदार, किसी भी दोस्त के कहने से इस लक्ष्य को छोड़ के दूसरा पकड़ लेते हो, आप डीएम बनने लायक हो ही नहीं। और याद रखना, देख लेना ऐसे लोगों को, वो कई साल तक रगड़ते रहते हैं। IAS तो बनने से भूल जाए, हो सकता है छोटी मोटी नौकरी को कुछ मिल जाए, लेकिन जिंदगी में सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता। इसलिए मैं कहता हूं बहरे हो जाओ, सुनना बंद करो, गलती जो हुई है उसको सुधारो, अगली बार उस गलती को नहीं करोगे सिलेक्शन संभावना बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी?
तो सिलेक्शन लेना है, गलतियाँ सबसे होती हैं, उस गलती को सुधारो और अपने लक्ष्य को हिट करो। यही एक मूल मंत्र है IAS बनने।
सर, कोचिंग लेना कितना ज़रूरी है IAS बनने के लिए, ये भी मैं सवाल आपसे पूछना चाहूँगा।
देखिए, अगर आप वो वाली कोचिंग बोल रहे हो जो सारे लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें इस सिलेबस खत्म करके एक बच्चे को मरने के लिए छोड़ दिया रोड पे, मैं कह रहा हूँ ऐसी कोचिंग करने की जरूरत नहीं थी, वो तो यूट्यूब पर सारे वीडियो पड़े हुए हैं। आपको ऐसा कोचिंग करना चाहिए जहाँ पे आपका साथ वो इंसान तब तक दे जब तक आप सेलेक्ट ना हो जाओ। अब इसमें मैं अपनी कोचिंग की बात नहीं कह रहा, अगर कोई भी इंस्टीट्यूट ऐसा है, आपको एक्चुअली इंस्टीट्यूट की जरूरत ही नहीं है, आपको जरूरत है गुरु की। गुरु का मतलब होता है द्रोणाचार्य, जो अर्जुन के धनुर्धर बनाने के लिए, अर्जुन को धनुर्धर बनाने के लिए एकलव्य का अंगूठा मांग लेता है। तो जो द्रोणाचार्य है ना, उसने अर्जुन को जब तक धनुर्धर नहीं बना दिया तब तक उसका साथ नहीं छोड़ा। मैं आज आपको बताता हूं कोचिंग में होता क्या है। जब आप पूरा सिलेबस खत्म कर लेते हो और आपसे कहा जाता है जाओ सेल्फ स्टडी करो, आपको सबसे ज्यादा जरूरत उस समय होती है एक गुरु की, एक कोचिंग की। लेकिन तब तक तो आपके पास कोई है ही नहीं। आप एक बात बताओ, आपको कोई देखने वाला नहीं है, आपके घर में कोई IAS ऑफिसर नहीं है, गलती होगी कि नहीं होगी? और ऐसा बच्चा पहले अटेम्प्ट में जाता है, गलती करता है, एक साल गया, अगली साल जब जाता है ना तो पहली वाली गलती जो किया हुआ है उसको वो ठीक कर लेता है, लेकिन दूसरे साल उससे कोई देखने वाला फिर नहीं होता तो उससे दूसरी गलती हो जाती है। मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर आपकी ज़िंदगी में एक गुरु हो जो कम से कम IAS का इंटरव्यू फेस किया हो या तैयारी भी किया हो और वो जानता हो कि गलती कहाँ होती है, अगर आपको उसने गलती नहीं करने दी, आप फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलेक्ट होगे। आप सिलेक्शन जरूर लोगे। हो सकता है गलती एक आध बार हो भी जाए, लेकिन आपका सिलेक्शन जरूर होगा। इसलिए मैं कहता हूं कोचिंग के बजाय गुरु ढूंढो, गुरु, राइट, वो आपका सिलेक्शन जरूर कराएगा।
सर, एक और सवाल मेरा आपसे ये है, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, IAS भी बनना चाहते हैं और इंस्पेक्टर भी बनना चाहते हैं, एसएससी सीजीएल की भी तैयारी साथ में करते हैं, यूपीएससी की तैयारी भी साथ में करते हैं, रेलवे की भी तैयारी साथ में करते हैं, तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे, उनकी रणनीति क्या होनी चाहिए?
देखिए, ऐसे लोग को मैं बोलूँगा दो तरीके के लोग होते हैं। पहला इंसान वो होता है जो लीडर होता है, दूसरा इंसान होता है जो सोसाइटी के दबाव में होता है। पापा मम्मी ने कहा सारे एग्जाम के फॉर्म भर, कहीं ना कहीं तो निकलेगा। अब वो सोसाइटी के प्रेशर में, पापा एक्सपर्ट तो है नहीं कोई कंपटीशन के, रिश्तेदार कोई एक कंपटीशन के एक्सपर्ट तो है नहीं, अब आप सारे फॉर्म भरना शुरू कर देते हो। ऐसा इंसान अंडर कॉन्फिडेंट है, उसको कंफर्म पता है कि वो IAS नहीं बन सकता, उसको कंफर्म पता है कि IAS बहुत टफ होता है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, अगर एक डीएम आप बनना चाहते हो, आपके जिले का एक डीएम हो, आप उसके अंदर क्या क्वालिटी चाहते हो? एक डरा हुआ इंसान हो डीएम या लीडर हो? तो मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूं, अगर आप IAS बनना चाहते हो तो एक आईआईटी टॉपर से एग्जाम्पल लो, जो उस आई उस IAS के एग्जाम के लिए अपने 50 लाख की नौकरी छोड़ के आता है। वो अंडर कॉन्फिडेंट नहीं होता। उसके दोस्त बार बार कहते हैं, ए भाई सोच समझ के जा। वो आईआईटी टॉपर क्या कहता है, मैं जानता हूं कि मैं कर लूंगा। लेकिन जो IAS के साथ में एसएससी की भी तैयारी कर रहे हैं, बैंकिंग की भी तैयारी कर रहे हैं, चपरासी का भी फॉर्म भरते रहे, आपको क्या लगता है ऐसे इंसान को विश्वास है कि वो IAS नहीं बन सकता? और ऐसा इंसान IAS बनने लायक होगा? आप खुद सोचो। इसलिए मैं कहता हूं एक जगह पर फोकस करो, सारी एनर्जी लगा दो। आप एसएससी करना चाहते हो एसएससी करो, IAS भूल जाओ। मैं कहां कह रहा हूं कि IAS ही करो, एक चीज पर फोकस करो। यह टॉपर्स एटीट्यूड है। टॉपर्स एटीट्यूड अगर एक बार डेवलप हो गया ना बच्चे के अंदर, वो जिस भी एग्जाम पे हाथ रखेगा वो हिट करेगा। बस डरा हुआ इंसान एक भी एग्जाम नहीं निकाल पाएगा कई सालों तक। इसलिए डरना बंद करो बच्चों, डरना बंद करो। जिस पर फोकस करोगे, अगर किसी भी इंसान ने उसे क्वालिफाई किया है तो आप भी करोगे। बस भाग्य को सोचना बंद करो। लोग, ये सोसाइटी के लोग भाग्य की याद दिलाएंगे, सोसाइटी के लोग फेलियर लोगों के बारे में बताएंगे, सुनना बंद, बहरापन आ जाना चाहिए आपको एकदम। पेश एक लक्ष्य, जब तक हिट नहीं करेंगे तब तक छोड़ेंगे नहीं। एक दशरथ मांझी का स्टेटमेंट है, जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ठीक है ना? तो ये आपको याद रखना है बस।
सर, जैसे पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात की थी तो आपने बताया था कि जब आप अपने गांव से इकलौते यूपीएससी की तैयारी करने आए थे, जब आप mukherjee nagar आए उसके बाद कोई नहीं आया, ये किस्सा क्या था, थोड़ा सा इस वीडियो में भी बताइए।
मैं कहना चाहता हूँ कि जब मैं अपने गांव में पढ़ रहा था तो मैं सबसे सिंसियर लड़का माना जाता था और लोगों का कहना था कि यार जो अजय कर सकता है ना वो कोई नहीं कर सकता। अब मैं वहाँ से दिल्ली आता हूँ अपने घर वालों के सपने लेकर के, एक बड़ी सी कोचिंग ज्वाइन करता हूँ और मुझे लगता है मैं फोड़ के रख दूंगा। जब सिलेक्शन कई साल नहीं हुआ और गांव वालों को धीरे धीरे पता चलने लगा कि यार अजय के वस की नहीं हुई। आप एक बात बताओ, एक गांव का बच्चा अगर जो सबसे सिंसियर बच्चा था उसके बस की नहीं हुई तो गांव के लोग डरेंगे कि नहीं डरेंगे? हर एक बच्चा मुझे अपना आइडियल समझता था, वो डरने लगा। मैं आज अपने एक, एक बच्चा भी कुछ दिन पहले मेरे गांव से मुझे अप्रोच किया था, मैंने उसको बोला भाई मैं तेरे को गाइड करूंगा, सिलेक्शन कराऊंगा। लेकिन पाँच दिन के बाद उसके घर वालों ने बोला कि भाई ऐसा है IAS मत कर, तू रिव्यू ऑफिसर की तैयारी कर ले, छोटा मोटा कर ले। ये कॉन्फिडेंस कैसे आता है? इसलिए मैं बच्चों से एक बात बताता हूं कि अगर आप IAS की तैयारी कर रहे हो याद रखना, आपके ऊपर इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप सोच नहीं सकते हो। आप तैयारी करने के दौरान आप सोचते नहीं हो, आपको लगता है ये आपका लक्ष्य है। नहीं, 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 अगर आप सेलेक्ट हुए तो हजारों लोग आपको फॉलो करने वाले हैं, और अगर आप फेल हुए ना तो हजारों लोग तब भी आपको फॉलो करने वाले हैं, वो डरने लगेंगे। इसलिए मैं कहता हूं अपनी जिम्मेदारी समझो। आज एक बहुत बड़ा काम आप हाथ में ले रहे हो, आप अपने परिवार का इतिहास बदलने जा रहे हो, आप अपने पापा का नाम आसमान में लिखने जा रहे हो, आप अपने भाई बहनों का अभिमान बनने जा रहे हो। आने वाली पीढ़ियां आपके नाम से जानी जाएंगी और आपका लड़का इस IAS के एग्जाम से डरेगा नहीं। आज आपको हो सकता है डर लगता हो, लेकिन आपका बेटा अगर आप IAS बने वो कभी डरेगा नहीं, क्योंकि उसका बाप IAS ऑफिसर है, उसकी मां IAS ऑफिसर है। इसलिए मैं कहता हूं एक रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके लड़ना, गलती मत करना, इधर उधर मत भागना। IAS का एग्जाम एक बार में निकाला जा सकता है। मुझे अगर कोई गाइडेंस किया होता उस तरीके का जैसा मैं अपने बच्चों को करता हूं, मैं जरूर फोड़ता मेरे बच्चों। और आप अगर सही रास्ते पर हो तो आप मंजिल पर जरूर पहुंचोगे। और अगर आप मंजिल पर नहीं पहुंच रहे हो, मैं आपको ये बता दे रहा हूं, अगर दिल्ली से जयपुर वा-, जाने वाला इंसान पटना पहुंच जाए तो आप क्या कहोगे? आप क्या कहोगे? गलत रास्ते पर है ना। याद रखना, अगर आप IAS की तैयारी कर रहे हो और आप IAS नहीं बन रहे हो तो कोई ना कोई गलती हुई है, उस गलती को सही करो और अगली बार आप हिट करोगे।
सर मेरा आपसे आखिरी सवाल है ये, और ये बहुत सारे स्टूडेंट का होता है। कोई कहता है मेरी शादी हो गई, अब मैं यूपीएससी की तैयारी करना चाहता हूँ। कोई कहता है मैं छोटी मोटी जॉब कर रहा हूँ, मैं यूपीएससी की तैयारी करना चाहता हूँ, लेकिन जो टाइम का प्रबंधन है, मैनेजमेंट है, वो लोग कर ही नहीं पाते। आपके पास बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट आते होंगे, कैसे आप बनवाते हैं उनका मैनेजमेंट, क्या क्या होना चाहिए उनका?
मैं आपको बताऊं कि यूपीएससी की तैयारी में टाइम मैनेजमेंट जैसी चीज कुछ है ही नहीं। यूपीएससी की तैयारी में माइंड मैनेजमेंट होता है, माइंड मैनेजमेंट। तो आज से आपका उद्देश्य क्या होना चाहिए? टाइम मैनेजमेंट नहीं, माइंड मैनेजमेंट। आपको मैं बताता हूं मैं अपने बच्चों को क्या कहता हूं। मैं कहता हूं आप तीन घंटे पढ़ाई करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप यूपीएससी के उस टॉपिक के बारे में हमेशा सोचोगे। यानी आपको यूपीएससी की तैयारी में पढ़ना जितना है उससे ज्यादा सोचना है। जो लोग कहते हैं मेरा टाइम मैनेजमेंट नहीं होता, वो आधा घंटा बकवास में बिता देते हैं और ये सोचते हैं मैं पढ़ने बैठूंगा, पढ़ने बैठूंगा, पढ़ने बैठूंगा। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, अगर आपने एक टॉपिक पढ़ लिया तो आप ब्रश करते हुए भी उस टॉपिक के बारे में सोचो, आप खाना खाते समय भी उस टॉपिक के बारे में सोचो, नहाते समय भी उस टॉपिक के बारे में सोचो। मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूं, अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आप असली में IAS की तैयारी नहीं कर रहे हो। IAS आपकी खोपड़ी पर चढ़ के रौंदना चाहिए आपको। हर एक समय, हर एक मिनट वो टॉपिक आपके दिमाग में घूमना चाहिए जो आपने पढ़ाई की है। याद रखना, मैं आपको बता रहा हूं शिवम बाबू, कि जो लोग IAS बनते हैं उनसे कभी बात करके देखना, वो पढ़ने से ज़्यादा सोचते हैं। सोचते हैं कि इस टॉपिक को अपने दिमाग में कैसे रखूं, अगर एग्जाम में आएगा तो मैं लिखूंगा कैसे, अगर कोई पूछेगा तो मैं बताऊंगा कैसे। ये है IAS की तैयारी। अगर IAS की तैयारी आपको ये लगता है कि किताब लेके शुभ मुहूर्त निकालूंगा और पढ़ना शुरू करूंगा, तो आप विश्वास करो ये काम चोरी है। ये IAS की तैयारी नहीं है। IAS की तैयारी है हर मिनट हर सेकंड आपके दिमाग में टॉपिक चलना चाहिए, आपके दिमाग में हमेशा मोटिवेशन चलना चाहिए, आपके दिमाग में हमेशा करेज होना चाहिए, साहस होना चाहिए, डर नहीं।
बहुत सारे स्टूडेंट के ऐसे कमेंट थे कि हम सर से कैसे बात कर सकते हैं, कहाँ मिल सकते हैं। ये सवाल सर कुछ स्टूडेंट के थे कि सर से हम कहाँ मिल सकते हैं, तो वो थोड़ा बताइए।
पहली बात तो आ, मैं अपने बच्चों से मिलता हूँ जिनका एडमिशन होता है, सबसे मैं नहीं मिल पाता हूँ क्योंकि इतना हमारे पास इतने बच्चे होते हैं, मैं दिन भर उसी में बिजी रहता हूँ। हाँ, लेकिन अगर कोई बच्चा मुझसे बात करना चाहता है तो वो आ, उनको नंबर एक आप दे दीजिएगा, वो सुभाकर जी का है, लक्षिका मैडम का है, जो वहाँ पर मैनेजमेंट देखते हैं। IAS दरबार आप गूगल पे डालोगे तो वहाँ पे भी आप नंबर पा जाओगे। Mukherjee nagar में आप इंद्रप्रस्था टावर में आ जाओगे, जो कि बत्रा सिनेमा के पीछे, वहाँ पे सुभाकर जी मिलेंगे, लक्षिका मैडम मिलेंगी आपको, पूजा मैडम मिलेंगी आपको, नैना मैडम मिलेंगी आपको, सोनिया मैडम मिलेंगी। तो ये सारे लोग वहाँ पर बैठते हैं और ये आपको मेरे से कनेक्ट करते हैं। तो अगर आपको बात करना होगा वो मेरे से बात कराएंगे, और अगर मैं अवेलेबल हूँ Mukherjee nagar में तो मेरे से मिलवा भी देंगे वो लोग।